और 36 गड़ के राइपूर से इस वक्ती बड़ी खबर मिल रखी है रादिका खेडा ने कॉंग्रिस से स्तीफा दे दिया है सुशील आनंद शुकल से विवाद के बाद ये बड़ा कदम उठाया है, स्तीफा दे दिया है, रिजाइन कर दिया है खड़गे को लिखे पत्र में रादिका खेडा का ये बड़ा आरोप, कॉंग्रिस में राम नाम लेने वालों का विरोध होता है, कॉंग्रिस में धर्म का साथ देने वालों का विरोध, कल बहुत बड़े खुलासे करूंगी, ये भी उनकी तरफ से कहा गया है तो 36 गड़ के राइपूर से ये बड़ी ख़बर आपको हम बता रखे हैं एक बार फिर से कॉंग्रिस में उतल फुतल रादिका खेडा ने रिजाइन कर दिया है अपने बत से आदी काल से लेकर आज तक ये सत्य है कटू सत्य है कि जब-जब किसी ने धरम का साथ दिया है तो उसका विरोध हुआ है चाहे हिरिन कश्यप जी हो चाहे रावन से लेकर कंस्तक ये सब उधारण है कि किस तरीके से जब-जब धरम का साथ दिया जाता है तो उन लोगों का विरोध किया जाता है श्री अरोध्याधाम, रामलला की जनभूमी, हम सब हिंदूओं के लिए बहुत ही पवित्रस थली है और मैं वहाँ दर्शन करने से अपने आपको रोक नहीं पाई लेकिन वहाँ जाने का विरोध इस कदर मुझे सहना पड़ेगा मैंने अपने जीवन में कभी नहीं सोचा था मेरे साथ 36 गर्ड़ प्रदेश कॉंग्रेस कार्याले में अभधरता हुई मुझे वहाँ पे धका मुकी करी गई कमरे में बंद कर दिया गया लेकिन मेरे साथ न्याय नहीं हुआ मैं चीक चीक कर गुहार करती रही छोटे से लेकर सबसे बड़े श्रीशनेतित तक गुहार करती रही लेकिन मुझे न्याय नहीं मिला और सिर्फ और सिर्फ इसले नहीं मिला क्योंकि मैं राम मंदिर होकर आई, मैं राम लल्ला के दर्शन करकर आई और मैं अपने आपको इस बात से रोक नहीं पाई जिस दिन से 25 एपरिल को मैं राम वलाला के दर्शन करती आई हूँ, मुझे निरंतर विरोध का सामना करना पार रहा है पार्टी से और वो विरोध अब मुझे न्याय के हक से दूर कर देगा और मुझे न्याय नहीं दिया जाएगा ऐसा होगा प्रभु शिनाम के दर्शन करने के लिए इस तरीके के मेरे साथ व्यवहार और बरताव किया जाएगा मैंने नहीं सोचा था 22 साल मैंने इस पार्टी में रह कर सेवा करने का काम किया है और पूरी निष्ठा से और काम किया है लेकिन आज जब मुझे न्याय की जरुवत थी तो पार्टी चुप थी और मुझे कह दिया गया कि चुप रहो और कोई तुम्हें न्याय नहीं मिलेगा तो बहुत दुख के साथ बहुत पीड़ा के साथ आज मुझे अपने पार्टी पद से प्रात्मिक सदस्यता से मैंने इस्तीफा दिया है लेकिन मुझे पूरा यकीन है कि रामलला मुझे न्याय जरूर देंगे जी बिलकुल नहीं ऐसा नहीं है मैं अभी सिर्फ न्याय की लड़ाई लड़ रही और मेरी लड़ाई कायम रहेगी